मैं आशारे नीरजकुमार सास्ति गुरुकुरा कॉम्पटिशन कलासेस के निसुल्क संस्क्रत के चैनल में आपका स्वागत है तो मैं आपको दोस्तों जीरो लेबल से आपको संस्क्रत ग्यान कराऊंगा हमें आपको यानि कि सबसे पहले संस्क्रत में जो जीरो लेबल है वह है वर्ड यानि कि हम सबसे पहले आपको वर्ड से सुरू कराएंगे हो यानि कि वर्ड सबकी विद्पत्ति कैसे हुई क्या परवास आएं आगे जो भी आपको डेटेल बताया जागे सबसे पहले जो सबस सब्द कैसे वना तो दोस्तों इस वर्ण सब्द में बिरी धात्य है और नेप्रत्यman यानी कि वण सब्द की जब हम वित्पत्य पढ़ते हैं तो ये जो वण सब्द है यह बिरी धातू और ने प्रति के युग से निफपन होता है इसमें जो आपको बरी धातू में आपको जो रही दिखाई दे रही है इस री के स्थान पर क्या हो जाएगा अर जब री के स्थान पर अर होगा यानि कि इस ब्री में से इस ब्री धातू में से हम जब री को निकालेंगे तो इस री के स्थान पर क्या हो जाएगा अर इस जो आपको ब्री दातु में आपको री दिखाई दे रही है इस री के साम पर क्या हो जाएगा और उसके बाद में जो आपको ने दिखाई दे रहा है इस जेवन की पहले होगी इत संग्या जो आपको ने प्रत में आपको जो जेवन दिखाए देरा इसकी क्या होगी इस संग्या और इस संग्या करने का जो सूत्र यानि की जे की क्या होगी इस संग्या इस संग्या और इस संग्या करने का सूत्र है हलंत्यम यानि कि हलंक्यम सूत्र की साहता से इस ने में जो आपको जैवन दिखाए देरा है से क्या हो जाएगी इत्संग्या यानि उपदे सवस्ता में आए हुए अंतिम हलंक्यम सूत्र क्या करता है इत्संग्या करता है और जिस वर्ण की संग्या हो जाती है उस वर्ण का क्या हो जाएगा लोप और लोप की सूत की साथा से होगा तस्य लोप है पुने सुने यानि कि ये जो वर्ण सब्द है इसमें व्री धातू है और कौन सा प्रत्य ने प्रत्य इसमें जो आपको व्री में जो आपको री दिखाई दे रहा है इस री के समर क्या हो जाएगा अर क्या हो जाएगा अर और जो ने आपको प्रत्य दिखाई दे रहा है इसमें ने में जो जेवन है पहले जेवन की क्या होगी इत संग्या कि सूत्र की साहता से हलंत्यम सूत्र की की साहता से और जब इस संग्या हो जाने के बाद में फिर लूप हो गया जिस वन की संग्या हो जाती है उस वन का क्या होगा लूप और लूप की सूत्र की साहता से होगा हलंत्यम सूत्र की साहता से इस्थिति क्या बनी इस ब्री में यानि की री के साम पर क्या हो गया अर तो यह स्थिती बनी यह एईस में जुड़ जाएगा हलन में तर जायेगा हुल और उसके बाद में ने मेंसे क्या निकल गया जेकि संग्या हो गई और क्या बच गया ने और रहर परा हो गया एसे तो ये वे क्या हो गया? पूरा हो गया. उसके वाले सब्ध क्या बना बर्न सब्ध बना. लेकिन हमें क्या बनाना है? वर्न बनाना है? तो फिर एक अड़क्तो विधान करने का सूत्रै एक. अड़क्तो बिधान करने का सूत्र एक रशाब्याम लोडे समानपदी यह धूत्र यह यह यानि कि जब यह वर्ण सब्थ बन गया तो इस वर्ण सब्थ में आपको क्या करना है वर्ण में तो इस वर्ण में एक अड़त्व बिधान करना पड़ेगा हमें तो अड़त्व बिधान करने का क्या सूत्र है रसा भ्याम नूड है समान पदे इस सूत्र की साथ ये सूत्र क्या कहता है कि यदी सब्द में आपको रे री से ये वर्ण यदी आपको दिखाई दे रहे हैं तो फिर न ने के स्थान पर क्या हो जाएगा और दो ने के स्थान पर ने हो जाएगा तो सब्द क्या बनेगा फिर वर्ड समझे वाई बात यानि कि यह जो नड़तो अड़तो बिधान है यह एपदांत ने को करेगा ने में एपदांत ने को यानि कि यह जो ने है यह क्या एपदांत ने है एपदांत यानि पद के अंत में यह पद के अंत में तो क्या हरस ए है तो इस एपनात ने के सामपर क्या हो जाएगा रे हो जाएगा यानि कि इस वर्ण सब्द में ब्री धातु है ने प्रत्य है और उसके बाद में इसमें आप जो वरी में जो री दिखाए दे रहा है इस री के सामपर क्या हो जाएगा अर हो जाएगा उसके बाद में ये जो आपको यानि वर्ण बनाये लेकिन और या अड़्टो बिधान किया अड़्टो बिधान की सहता से सब्द क्या बन गया वर्ण और इस वर्ण सब्द का अर्थ होता है रंग या वर्ण करने बाला यहने कि CDC बात है कि वर्ण सब्द की बित्पत्ती बिरी पिलस नेप्रत की यूग से निस्पन होती है और इस वर्ण सब्द का अर्थ क्या होता है रंग या बरण करने बाला ये तो हमने बात करी कि वर्ण सब्द कैसे बनता है बर्ण सब्द कैसे बनता है अब वर्ण सब्द का अर्थ भी बताया था कि वर्ण सब्द का अर्थ क्या होता है रंग या बरण करने बाला आगे परवासा की तरफ बढ़ते हो अब आगे वर्ण की परवासा दोको वर्ण सब्द की आपने परवासा शुरू से ही आप पढ़ते आए हैं लेकिन बहुत तो चोटी क्लासों में आपने पढ़ा है कि वासा की वह है चोटी से चोटी काई जिसके टुकड़े ना किये जा सके उसे क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं ये तो है बिल्कुल चोटी इस तरकी बात लेकिन हम आपको बता हैं कि वर्ण की परवासा की सबसे पहले व शब्द कोश के अनसार बनकी परवासा होती है रंग करमाड़ी बरनानी ये किस के अनसार है शब्द कोश के अनसार शब्द कोश में सीधी सी पंक्तिय लिखी हुई ये की वण के परवासा के बिशे में की रंग करमाडी बरणानी अर्थात रंग अथवा श्याही से अर्थात रंग अथवा श्याही से लिखित सार्थक धुनी को क्या केते हैं वर्ण केते हैं यह किसम लखी हुई है परवासा शब्द कोष में यानि शब्द कोष के अनसार परवासा है रंग करमाडी बरणानी रंग अथवा स्याही से रंग अथवा स्याही से लिकित सार्तव दुनी को हम क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं दूसरी परवासा है यास्क यास्क की अनुसार यास्क की अनुसार जिसके गरंद का नाम निरुक्त यास्क की अनुसार परवासा है ब्रियते इती वर्ण है ब्रियते इती वर्ण है यह यास्क ने दी यह परवासा ब्रियते इती वर्ण है वह सार्थक दुनी जो एक निश्यत स्वरूप एबं बनावट का चैन करती है वह सार्थक दुनी जो एक निश्यत स्वरूप एबं बनावट का ब्रियते का मतलब क्या होता है चैन करती है वह सार्थ अगदुनी जो एक निश्चित सुरूप एवं बनावट का चैन करती है उससे हम क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं यह किस ने कहा है यास्क ने पहली परवासा किस ने दी है शब्द को उसके अनुसार है रंग करमाडी बरणानी रंग अथवा स्याही से लि ब्रियते इती वर्ण है ब्रियते सब्द करत क्या होता है चैन करना तो वह सार्थ अगदुनी जो एक निश्चित सुरूप एवं बनावट का क्या करती है चैन करती है उसे हम क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं यह यास्क की अनुसार है उसके बाद में पिंगल मुनी या पिंग पिंगल महोदे के अनसार यानिक जो कि छंद सास के प्रेडिता है पिंगल महोदे उन्होंने भी वर्ण की परवासा दी है और उन्होंने वर्ण की क्या परवासा दी है कि स्वराणी स्वर्यूक्त भ्यंजनानी स्वर्यूक्त भ्यंजनानी चे वर्णानी यह परवासा दी है किसने पिंगल महोदे न्होंने भी वर्णानी स्वर युक्त ब्यंजनानी चे बर्णानी स्वराणी माने सभी स्वर चे माने क्या होता है और स्वर युक्त ब्यंजनानी माने स्वर युक्त ब्यंजनों को हम क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं यह किस ने कहा है आचारे पिंगल महुदेने कि स्वरानी स्वर युक्त ब्यंजनानी चे वर्णानी स्वर यानि सभी स्वर चे माँने होता है और स्वर युक्त ब्यंजनानी माँने स्वर युक्त ब्यंजनों कू क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं ये किसने कहा है पिंगल मोह देने तो उसके बाद में ये तो है वईन की परवासा ये तो है सभी वईन की परवासा एक अक्षर की परवासा में दिये किसने यास्क ने अक्षर की परवासा ना चर्थी छिये तेवाईती अक्षर है नाचर्टी छियतेवाइती अकशर है यह किसकी अंसार है यासक की अंसार है लेकिन किसकी परवासा है अकशर की यानि कि यास्क ने अक्षर की क्या परवासती यह ना चरती छीएते वाइती अक्षर है वह मूल धुनी जिसका चरण खंडन एबं विवाजन नहीं होता है उसे हम क्या कहते हैं अक्षर कहते हैं क्या कहते हैं अक्षर यदि आपसे कोई पूछले कि भासा की सबसे चोटी मौक के काई क्योंकि मैं आपको यह इंतर वता रहा हूँ, अक्षर क्या है, वर्ण क्या है, आप से पूछ ले, कि भासा की सबसे चूटी, भासा की सबसे चूटी, मौकिक एक आई, भासा की सबसे चूटी, मौकिक एक आई, मौकिक लिखे तनी मौकिक एक आई तो क्या मानी जाएगी ध्वनी क्या मानी जाएगी ध्वनी भासा की सबसे चोटी मौकिक एक आई क्या मानी जाएगी ध्वनी यदि कोश्र ऐसे हो कि भासा की सबसे चोटी लिखे तकाई तो क्या आएगी वर्ण embrace सीदिय सा यह पूछ लेगी भासा की सबसे चोटी मोकिक आई तो क्या मानी जाएगी ध्वनी क्योंकि सबसे पहले ध्वनी निकलेगी यह आपसे पूछ लिया जाएगी भासा की सबसे चोटी लिखेत काई तो क्या मानी जाएगी वर्ड लेकिन ना तो लिखेत पूछे ना मौकिक पूछे डाल यह पूछ लेगी भासा की सबसे चूटी काई कौन सी है तो फिर कौन सी मानी जाएगी वर्ड ही मानी जाएगी कौन सी मानी जाएगी वर्ड एक यह पूछ ले कि भासा की परवासा की वण की परवासा अक्षर की परवासा लेकिन मैं आगया कोई में पूल मात पताना चाहूंगा कि आप से दी कोई पूछ ले को ने बता रहा हूं कि भासा की सबसे छोटी मौकिक एकाई क्या मानी जाएगी ध्वनी भासा की सबसे छोटी लिखित एकाई क्या मानी जाएगी वर्ड भासा की सबसे छोटी मौकिक एकाई मौकिक एकाई ध्वनी भासा की सबसे छोटी लिखित एकाई कौन सी मानी जाएगी वर्ड यदि आज से पूछ लिया जाए कि भासा की सबसे छोटी एकाई सबसे छोटी एक आई सबसे छोटी एक आई ना लिकित पूछे ना मौकिक पूछे तो फिर क्या मानी जाएगी वर्ड नमबर च्यार यदि आप से पूछ लिया जाए कि अर्थ के आधार पर अर्थ के आधार पर भासा की सबसे छोटी एक आई सबसे छोटी एक आई तो क्या माना जाएगा शब्द क्या माना जाएगा शब्द अर्थ के आधार पर क्योंकि जो अर्थ होता है वो सब्द का ही होता है अर्थ के आधार पर भासा की सबसे चूटी काई क्या मानी जाएगी शब्द और यदि आप से पूछ लिया जाए कि भाव के आधार पर भाव के आधार पर भासा की सबसे चूटी काई भाव के आधार पर पूछ लिया जाए तो फिर क्या आएगा बाक के क्योंकि भाव जो होता है भावास जो होता है वो बाक क्या होता है सबसे चूटी मोके के काई द्धुनी पर सबसे चूटी चूटी काई क्या मने जाएगा बाक के ये तो हमने की वर्ण की बात और अक्षर के बाद और अब आगे चलेंगे वर्ण के प्रकार वर्ण कितने प्रकार के होते हैं एक चीज और बताऊँ आपको मैं प्रकार से पहले कि ये जो वर्ण और अक्षर है वर्ण और अक्षर जो अभी मैंने आपसे बात के थी सबसे पहले मैंने वर्ण सब्द की विद्पत्ती बताई थी कि वर्ण सब्द कैसे बना उसके बाद में वर्ण की परवासा भी बताई थी अक्षर की भी परवासा बताई थी और उसके बाद भी एक चीज में बताना चाहँगा कि वर्ण और अक्षर जो मुनीत्रई है मुनीत्रई मुनीत्रई आप जानते होंगे मुनीत्रई में कौन-कौन से आते हैं एक तो आता है पार्णी, कात्यायन और पतंजली पार्णी, कात्यायन, पतंजली इन तीनों को क्या कहते हैं मुनीत्रई तो इन तीनों की अनुशार यानि पार्णी, कात्यायन, पतंजली इन तीनों के बारे में जो वर्ण विचार हो जाएगा इनके परचे को मैं डिटेल से आपको बता हुआ लेकिन फिलाल इस समय आपको बस इतना देखना है कि मुनी त्रेव में कौन-कौन से आते हैं तीन मुनी आए, पार्णी है, कात्यान है और पतंजली है तो इन मुनी त्रेव की अनुसार वर्ड और अक्षर को इन दोनों को क्या माना जाता है? पर्या है यानि इन तीनों ने, इन मुनी त्रेव यानि इन तीनों ने वर्ड और अक्षर को क्या माना? पर्या माना है कि वर्ड और अक्षर एक ही बात है या वर्ड कहलो अक्षर कहलो एक ही बात है, दोनों एक दूसरे के पर्या है ये तो मुनी त्रेव ने माना है लेकिन एक और व्याग्मन चाहरे हुआ मदू सुधन ओजा मदू सुधन ओजा मदू सुधन ओजा जिसके गरंद का नाम है वयन समीक्षा जिसके गरंद का क्या नाम है वयन समीक्षा यानि मदु सुधन ओजाग के इस वर्ण शमीक्षा नाम ग्रंथ में यानि मुनीत रेने वर्ण और अक्षर को क्या माना है पर्या माना है लेकिन मदु सुधन ओजाग के वर्ण शमीक्षा नाम ग्रंथ में इस वर्ण और अक्षर को इस वर्ण और अक्षर को क्या माना है पिर्थक पिर्थक माना है अलग अलग माना है भिन भिन माना है यानि कि मदू सदर ओचा ने अपने वन समिक्षा नामा गरंतों में ये बताया है कि जो वन और अक्षर ये दोनों क्या है अलग लग है लेकिन मुनीतरे ने क्या माना है पर्याय माना है तो दोनों म में आपको यह चीज आप जहां रखना कि आपसे पूछ लिया जाए कि वर्ण और अक्षर पर्रया यानि वर्ण कहलो चाहर कहलो एक ही बात है एक बात है लेकिन मुनी त्रही के अनुसार यानि मुनी त्रही में जो तीनों यह जो रिशी है पाणी है काट्यान है पतन जली है अऱे लेकिन मधू सुधन ओजने अपने वर्ण स्मिख्षा नामक ग्रओंत में कि मधू सुधन ओजने वर्ण और अक्षर को क्या माना है प्रतक प्रतक माना है अलग अलग माना है कि वर्ण और अक्षर क्या है अलग अलग है आगे यह तो वर्ण और अक्षर की परवासा की बात हुई और किसने क्या बताया यह बात हुई लेकिन आगे अब बात होती है कि वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, वर्ण के प्रकार, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, नमबर एक, अच्छ वर्ण, जिसे हिंदी वासा में कहते हैं, स्वरवर्ण, नमबर दू, हलवर्ण, जिसे हिंदी वासा में कहते हैं ब्यंजन वर्ण, वर्ण के दो प्रकार होगे, एक तो है अचवर्ण और एक है हलवर्ण, सबसे पहले आएगा अचवर्ण, यानि स्वर्वर्ण किसे कहते हैं? सबसे पहले आएगा अचवर्ण, और इस अचवर्ण की क्या आएगी परिवासा, कि अचवर्ण किसे कहते हैं, वेवर्ण जो स्वयम प्रकासित होते हैं, वेवर्ण जो स्वयम प्रकासित होते हैं, अर्थात जिनका उचारण करते हैं, अर्थात जिनका उचारण करते हैं, उन्हें अचवर्ण कहते हैं, ये किसकी परिवासा है, अचवर्ण की, यानि की वर्ण कितने प्रकार के हुए, दो प्रकार की, नमबर एक अचवर्ण और नमबर दो हलवर्ण, सबसे पहला लिया हमने अचवर्ण, जिसकी परवासा क्या है, कि वे वर्ण जो स्वयम प्रकासित होते हैं, अर्थात जिनका उचारण करते हैं, अन्य किसी वर्ण की सायता ना ली जाए, उन्हें हम क्या कहते हैं, अचवर्ण कहते हैं, उसके बाद में अचवर्ण की क्या हैगी, अचवर्ण की फिर प्रकार आएंगे, अचवर्ण कितने प्रकार के होते हैं, यानि आप से पूछ लिया जाए कि एक तो काल के आधार पर होते एक इस्थान के आधार पर होते एक नास्का के आधार पर होते तो सबसे पहला जो है मात्रा और काल के आधार पर मात्रा या काल के आधार पर स्वर की तीन प्रकार के होते यानि काल या मात्रा के आदार पर स्वर कितने प्रकार के हुए तीन प्रकार के नमबर एक हिरस स्वर नमबर दू दीर्ग स्वर और नमबर तीन पिलुत्व स्वर ये किसके आदार पर हैं काल के आदार पर यानि काल या मात्रा के आदार पर स्वर के कितने प्रकार हुए तीन प्रकार नमबर एक हिरस स्वर नमबर दू दीर्ग स्वर और नमबर तीन पिलुत्व स्वर सबसे पहले आएगा दीर्ग स्वर यानि कि सबसे पहले आएगा हिरस स्वर यानि हिरस स्वर किसे कहते हैं सबसे पहला हिरसुस्वर की परवासा की बेस्वर वर्ण जिनका उचारर करते समय बहुत कम समय लगे उसे हम क्या कहते हैं हिरसुस्वर कहते हैं जैसे ए, ई, उ, रे, और लिरी यानि कि बेस्वर वर्ण जनका उचारर करते समय हिरसुस्वर से बेस्वर वर्ण जनका उचारर करते समय बहुत कम समय लगे या अल्प समय लगे उसे हम क्या कहते हैं हिरसुस्वर जैसे कौन-कौन से हिरस्वर ए, ए, उ, र, ल, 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 इन पांचों को यानि हिरस्वर की संग्या कितनी होती है पांच इन पांचों को हम मूल स्वर भी कहते हैं क्या कहते हैं मूल स्वर भी कहते हैं दूसरा है दीर्ग स्वर दीर्गुस्वर की परवासा है कि बेस्वर वर्ड जिनका उचारण करते समय हिरस्वर से दुगना समय लगे कितना समय लगे दुगना समय लगे उन्हें हम क्या कहते हैं दीर्गुस्वर जिनका उचारण करते समय हिरस्वर से दुगना समय लगे कितना समय लगे दुगना समय लगे उसे हम क्या कहते हैं दीर्गुस्वर कहते हैं जैसे आ ई उ री ए आई ओ आव शंक्या कितनी हुई आट बेस्वरवर जिनका चारण करते समय हिरस्वर से दुगना समय लगे उसे हम क्या कहते हैं दीर्ग स्वर कहते हैं और दीर्ग स्वरों की संक्या कितनी होती है आट कितनी होती है आट आगे है तीसरा पिल्ट स्वर बेसवरवर्ण जिनका चारण करते שמiden जिनका चारण करते समयorum स्मय तीन गुना समय लगे तिगना समय लगे उसे हम क्या कहते हैं पिलुसवर कहते है और कौन-कौन से होते हैं यह जो Тीन का निसा नहाब को में बता हुआ शेंख्या कितनी होती है? नो यानि पिलिस्वरों की सेंख्या कितनी होती है? नो बे स्वरवण जनका चारण करते समय हिरस्व स्वर से तीन गुना समय लगे उसे हम क्या कहते है? पिलिस्वर कहते हैं और पिलिस्वरों की संक्या कितनी होती है? नो पंका चला दिन पिलिस्वरों की संक्या कितनी होती है? नो यानि जो ये पिलिस्वर हैं इन जो पिलिस्वरों का जो प्रचलन होता है यह जो आपको प्रचलन होता है यह किसी व्यक्ति को बुलाते समय जैसे लता नाम है तो इस लता को पुकारते समय यानि दूर से पुकारते समय लता में जो यह आपको दीरगा दिखाए देरा दीरगा की मात्रा है यह दीरगा क्या मना जाएगा प्रचलन होता है यह बैदिक स नंसक्रात में नहीं कि पुने सुने आप याणि वर्ण कितने प्रकार के मानें गए 2 प्रकार के नमर एक अच्छ वर्ड और नमर दो मुझ Can पहला में ने बताया को अच्छ वर्ण जिसकी परवासा क्या है कि विस्भर की प्रकासित है जीels जो श्वयम प्रकासित होते हैं अर्था जिनका अचारण करते समय अन्य किसी वड़ की साहता ना ली जाए उसे हम क्या कहते हैं स्वरवन कहते हैं और स्वरवन को उसके बाद मैंने प्रकार बताए लेकिन किसके आधार पर मात्रा या काल के आधार पर या काल या मात्रा के मैंने बता था आपको हिरसुस्वर बेस्वर वर्ड जिनका अप्चारण करते समय बहुत कम समय लगे या अल्प समय लगे उसे हम क्या कहते हैं हिरसुस्वर कौन कौन से होते हैं हिरसुस्वर जैसे ए है ई है उ है री है लिरी है इन पांचों वायनों को हम क्या कहते हैं वड जिनका ओचारन करते समय क्योती स्फब्ल दिर्ग स्फब गई लगें तो बे शुआर बनका इसे पया समय क्यों सब्लस्ता कि क्यों क्यों लगें तो थीक्त deben उनहों इनकी संक्या कितनी ओती है अाट कितनी होती है उसके बाद इसन क्या कहते हैं पिल्ष की परवासा होती है कि बे स्वर उक्ति वंड जिनका परT छाया नहीं है तो इसको कहेंगे हम ए इसको कहेंगे आ बहुत कम समय लगा है इसमें तिकना कैसे लगा जैसे रमा नाम है रमा तो रमा यानि किसी व्यक्ति को हम जब दूर से बोलाएंगे तो दूर से बोलाते हैं समय जब रमा नाम को जब लिया जाएगा तो इसमें जो दीरग आ की मात्रा है इसको खीचा जाएगा पिलुक, यह जू इतने भी निसान लगेंे हुए यदि आप से पूछलिया जाए यदि आप से पूछलिया जाए कि सामाने वार्णंँ मानवे शामानय वार्ण माला में यहसु लुकिक संस्कृत्त में थे कल लुकिक संस्कृत्त में, सुर्त कितने होते हैं 13, है कितने होंगे तेर पाँच और अड़ क्या है दीर कितने होंगे तेर है लेकिन आफ से पूच्छा लिए जाए कि बैदिक संसक्रत वम हो create कि सभा किस संक्रा टेक्चत कितने होगे पिर किवासने कि नौ में लेज से यानिए और और जोड़ जाएंगे यहांने कि 12 तो कितने होगे लौकर में होगे और बैड़िक की जब हम बात करेंगे तो बैड़िक संस्क्राइट में प्लुस्वरों को प्रचलल होता है इसलिए बैड़िक संस्क्राइट में सुवर कितने होगे कितने माने जाएंगे सुवर कितने सुवर माने जाएंगे 22 कितने माने जाएंगे 22